कुरिंथियों के नाम पॉलुस प्रेरित की पहली पत्री अध्याए एक पॉलुस की ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से ईशु मसीह का प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और भाई सुस्तनिस की ओर से परमेश्वर की उस कलीसिया के नाम जो कुरिंथुस में है अर्थात उनके नाम जो मसीह यिशु में पवित्र किये गए और पवित्र होने के लिए बुलाये गए हैं और उन सब के नाम भी जो हर जगा हमारे और अपने प्रभू यिशु मसी के नाम की दुहाई देते हैं हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु यिश्व मसी की ओर से तुम्हे अनुग्रहे और शान्ती मिलती रहे। मैं तुम्हारे विशे में अपने परमेश्वर का धन्यवाद सदा करता हूँ। इसलिए कि परमेश्वर का ये अनुग्रहे तुम पर मसीही यिश्व में हुआ। उसमें होकर तुम हर बात में अर्थात सारे वचन और सारे ग्यान में धनी किये गए कि मसीह की गवाही तुम में पक्की निकली यहां तक कि किसी वर्दान में तुम्हें घटी नहीं और तुम हमारे प्रभू यीशु मसी के प्रकट होने की पाट जोते रहते हो वो तुम्हें अंत्य तक द्रिड़ भी करेगा कि तुम हमारे प्रभू यीशु मसी के दिन में निर्दोष्ट है परमेश्वर सच्चा है जिसने तुमको अपने पुत्र हमारे प्रभू येशु मसी की संगती में बुलाया है हे भाईयों, मैं तुमसे येशु मसी जो हमारा प्रभू है उसके नाम के द्वारा विनेती करता हूं कि तुम सब एक ही बात कहो तुम में फूट ना हो परन्तु एक ही मन और एक ही मत होकर मिले रहो क्योंकि हे मेरे भाईयों खलोए के घराने के लोगों ने मुझे तुहारे विशय में बताया है कि तुम में छगड़े हो रहे है मेरा कहना ये है कि तुम में से कोई तो अपने आँगो पॉलोस का कोई अपॉलोस का कोई कैफा का कोई मसीह का कहता है क्या मसीही बट गया क्या पॉलोस तुम्हारे लिए क्रूस पर चड़ाया गया क्या तुम्हें पॉलोस के नाम पर बप्तिस्मा मिला मैं परमेश्वर का धन्यवाद करता कि क्रिस्पुस और गयुस को छोड़, मैंने तुम में से किसी को भी बब्तिस्मा नहीं दिया, कहीं ऐसा ना हो कि कोई कहे कि तुम्हें मेरे नाम पर बब्तिस्मा मिला, मैंने स्थिपनास के खलाने को भी बब्तिस्मा दिया, इनको छोड़, मैं नहीं जानता कि मैंने और किस क्योंकि मसीही ने मुझे बप्तिस्मा देने को नहीं वरन सू समाचार सुनाने को भीजा है और ये भी शब्दों के ज्ञान के अनुसार नहीं ऐसा ना हो कि मसीह का क्रूस व्यर्थ ठेरें क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वालों के निकट मूर्टता है परंतु हम उद्धार पाने वालों के निकट परमेश्वर की सामर्थ है क्योंकि लिखा है कि मैं ज्ञान वालों के ज्ञान को नाश करूगा और समझतारों की समझ को तुच्छ कर दूगा कहां रहा ज्ञानवान कहां रहा शास्त्री कहां इस संसार का विवादी क्या परमेश्वर ने संसार के ज्ञान को मूर्खता नहीं ठहराया क्योंकि जद परमेश्वर के ज्ञान के अनुसार संसार ने ज्ञान से परमेश्वर को ना जाना तो परमेश्वर को ये अच्छा लगा कि इस प्रचार की मूर्खता के द्वारा विश्वास करने वालों को उद्धार दे यहूदी तो चिन्ध चाहते हैं और यूनानी ज्ञान की खोज में है परन्तु हम तो उस ग्रूस पर चढ़ाए हुए मसीह का प्रचार करते हैं जो यहूदियों के निकट ठोकर का कारण और अन्य जातियों के निकट मूर्खता है परन्तु जो बुलाए हुए हैं क्या यहूदी क्या यूनानी उनके निकट मसीह परमेश्वर की सामर्थ और परमेश्वर का ग्यान है क्योंकि परमेश्वर की मूर्खता मनुष्यों के ग्यान से ग्यानवान है और परमेश्वर की निर्बलता मनुष्यों के बल से बहुत पल बढ़ें, है भायों, अपने बुलाए जाने को तो सोचो, कि ना शरीर के अनुसार बहुत ग्यान बाहन, और ना बहुत सामर्थी, और ना बहुत बुली बुलाए गए, परंतु परमेश्वर ने जगत के मूर्खों को चुन लिया है, कि क्यान वानों को लज्जित करें, और परमेश्वर ने जगत के निर्बलों को चुन लिया है कि बलवानों को लज्जित करना और परमेश्वर ने जगत के नीचों और तुछों को वरण जो हैं भी नहीं उनको भी चुन लिया कि उन्हें जो है वेर्थ ठहरा है ताकि कोई प्राणी परमेश्वर के सामने अर्थार धर्म और पवित्रता और छुटकारा ताकि जैसा लिखा है वैसा ही हूँ कि जो खमंट करे वो प्रभु में खमंट करे अध्यायतो हे भाईयों, जब मैं परमेश्वर का भेच सुनाता हुआ, तुम्हारे पास आया, तो वचन या घ्यान की उत्तमता के साथ नहीं आया, मैंने ये ठान लिया था, कि तुम्हारे बीच, ये शुमसी, वरन कुरूस पर चढ़ाये हुए मसी को छोब, और किसी बात को ना चाने। मैं निर्बलता और भाई के साथ और बहुत धर धराता हुआ तुम्हारे साथ रहा, मेरे वचन और मेरे प्रचार में ग्यान की लुभाने वाली बाते नहीं, परन्तु आत्मा और सामर्थ का प्रमान था, इसलिए कि तुम्हारा विश्वास मनुष्यों के ग्यान पर नहीं परन्तु परमेश्वर की सामर्थ पर निर्भर हो सिध्ध लोगों में हम ज्ञान सुनाते हैं परन्तु इस संसार का और इस संसार के नाश होने वाले हाकिमों का ज्ञान नहीं परन्तु हम परमेश्वर का वो गुप्त ज्ञान भेद की दीती पर बताते हैं जिसे परमेश्वर ने सनातन से हमारी महिमा के लिए ठहराया, जिसे संसार के हाकिमों से किसी ने नहीं जाना, क्योंकि यदि जानते, तो तेजों मैं प्रभु को क्रूस परना चढ़ाते, परंतु जैसा लिखा है कि जो आँख ने नहीं देखा, और कान ने नहीं सुना, और जो बातें मनुष्य के चित में नहीं चड़ी, वे ही हैं जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की हैं, परंतु परमेश्वर ने उनको अपने आत्मा के द्वारा हम पर प्रकट किया, क्योंकि आत्मा सब बातें, वरन परमेश्वर की गूडू बातें भी जाचता है मनुष्यों में से कौन किसी मनुष्य की बाते जानता है केवल मनुष्य की आत्मा जो उसमें है वैसी ही परमेश्वर की बातें भी कोई नहीं जानता केवल परमेश्वर का आत्मा परंतु हमारे संसार की आत्मा नहीं परंतु वो आत्मा पाया है जो पर मेश्वर ने हमें दी हैं, जिनको हम मनुष्यों के ज्ञान की सिखाई हुई बातों में नहीं, परंतु आत्मा के सिखाई हुई बातों में आत्मिक बातें आत्मिक बातों से मिला मिला कर सुनाते हैं। परन्तु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर के आत्मा की बातें ग्रहंण नहीं करता, क्योंकि वे उसकी द्रिष्टी में मुर्खता की बाते हैं। और ना वो उन्हें जान सकता है, क्योंकि उनकी जान्च आत्मिक रीती से होती है। आत्मिक जन सब कुछ जाचता है परन्तु वो आप किसी से जाचा नहीं जाता क्योंकि प्रभु का मन किसने जाना है कि उसे सिखलाए परन्तु हम में मसीह का मन है अध्याय तीन हे भाईयों मैं तुम से इस रीती से बाते ना कर सका चैसे हत्मिक लोगों से परन्तु जैसे शारीरिक लोगों से और उन से जो मसीह में बालक हैं मैंने तुम्हें दूद पिलाया, अन ना खिलाया, क्योंकि तुम उसको ना खा सकते थे, वरण अब तक भी नहीं खा सकते हों क्योंकि अब तक शारीरिक हो इसलिए कि जब तुम में डहा और छगड़ा है तो क्या तुम शारीरिक नहीं और मनुष्य की रीदी पर नहीं चलते इसलिए कि जब एक कहता है मैं पॉलूस का हूँ और दूसरा कि मैं अपॉलूस का हूँ तो क्या तुम मनुष्य नहीं अपुलोस क्या है, पॉलोस क्या है केवल सेवक जिनके द्वारा तुमने विश्वास किया जैसा हर एक को प्रपु ने दिया मैंने लगाया, अपुलोस ने सीचा परन्तु परमेश्वर ने बढ़ाया इसलिए ना तो लगाने वाला कुछ है और ना सीचने वाला और सीचने वाला दोनों एक हैं परंतु हर एक व्यक्ति अपने ही परिश्वर्म के अनुसार अपनी ही मज़दूरी पाएगा क्योंकि हम परमेश्वर के सहकर्मी हैं तुम परमेश्वर की खेती और परमेश्वर की रचना हो परमेश्वर के उस अनुग्रह की अनुसार जो मुझे दिया गया मैंने बुद्धीमान राज मिस्तरी की नाई नेव डाली और दूसरा उस पर रद्दा रखता है परंतु हर एक मनुष्य चौकस रहे कि वो उस पर कैसा रद्दा रखता है क्योंकि उस नेव को छोड़ जो प सोना या चांदी या वहुमोल पत्थर या काठ या घास या फूस का रद्दा रखे तो हर एक का काम प्रगठ हो जाएगा क्योंकि वो दिन उसे बताएगा इसलिए कि आख के साथ प्रगठ होगा और वो आख हर एक का काम परखेगी कि कैसा है जिसका काम उस पर बना हुआ स प्ष्थेर रहेगा, वो बस दूरी पायेगा, और यदि किसी का काम चल जाएगा, तो वो हानी उठाएगा, पर वो आप बच्चाएगा, परंतु चलते चलते, क्या तुम नहीं जानते कि तुम परमेश्वर का मंदिर हो, और परमेश्वर का आत्मा तुम में वास करता है, य क्योंकि परमेश्वर का मंदिर पवित्र है और वो तुम हो। क्या पॉलोस, क्या पुलोस, क्या कैफा, क्या जगत, क्या जीवन, क्या मरण, क्या वर्तमान, क्या भविष्य, सब कुछ तुम्हारा है और तुम मसीही के हो और मसीही परमेश्वर का। अध्याय चार मनुष्य हमें मसीह के सेवक और परमेश्वर के भेदों के भंडारी समझें फिर यहां भंडारी में ये बात देखी जाती है कि विश्वास योग्य निकले परन्तु मेरी द्रिष्टी में ये बहुत छोटी बात है कि तुम या मनुष्यों का कोई न्याई मुझे परखे वरन मैं आप ही अपने आपको नहीं परखता क्योंकि मेरा मन मुझे किसी पात में तोशी नहीं ठहराता परन्तु इससे मैं निर्दोश नहीं ठैरता, क्योंकि मेरा परखने वाला प्रभू है, सो जब तक प्रभू ना आए, समय से पहले किसी बात का न्याय ना करो, वही तो अंधकार की छेपी बातें जियोती में दिखाएगा, और मनों की मत्यों को प्रगट करेगा, तब किश्वर की ओर से हर एक की प्रशंसा होगी, है भाईू, मैंने इन बातों में तुम्हारे लिए अपनी और अप पुलोस की चर्चा द्रिश्टांत की रीती पर की है, इसलिए कि तुम हमारे द्वारा ये सीखो, कि लिखे हुए से आगे ना बढ़ना, और एक के पक्ष में और दूसरे के विरोध में गर्व ना करना, क्योंकि तुझ में और दूसरे में कौन भेत करता है, और तेरे पास क्या है जो तुने दूसरे से नहीं पाया, जबकि तुने दूसरे से पाया है, तो ऐसा घमंड क्यों करता है, कि मानू नहीं पाया, तुम तो त्रिप्त हो तुमने हमारे बिना राज्य किया भला होता कि तुम राज्य करते कि हम भी तुम्हारे साथ राज्य करते मेरी समझ में परमेश्वर ने हम प्रेरितों को सब के बाद उन लोगों की नाई ठेहराया है जिनकी मृत्यू की आग्या हो चुकी हो क्योंकि हम जगत और स्वर्ग दूतों और मनुश्यों के लिए एक तमाशा ठहरे हैं हम मसीह के लिए मूर्ख हैं परन्तु तुम मसीह में बुद्धिमान हो हम निर्बल हैं परन्तु तुम बलवान हो तुम आधर पाते हो परन्तु हम निराधर होते हैं हम इस घड़ी तक भूखे, ब्यासे और नंगे हैं और घूसे खाते हैं और मारे मारे फिरते हैं और अपने ही हाथों से काम करके परीश्रम करते हैं लोग बुरा कहते हैं, हम आशीश देते हैं, वे सताते हैं, हम सहते हैं, वे बदनाम करते हैं, हम विनिती करते हैं, हम आज तक जगत के कूड़े और सब वस्तूओं की खुर्चन की नाई ठहरे हैं मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये बाते नहीं लिखता हूँ, परन्तु अपने प्रिये बालक चान कर तुम्हें चिताता हूँ, क्योंकि यदि मसीह में तुम्हारे सिखाने वाले दस हजार भी होते, तो भी तुम्हारे पिता बहुत से नहीं, इसलिए कि मसीही में सूसमाचार के द्वारा मैं तुम्हारा पिता हुआ। तो मैं तुमसे विनिति करता हूं कि मेरी सी चाल चलो। इसलिए मैंने तिमूत ही उसको जो प्रभु में मेरा प्रिय और विश्वास योग्य पुत्र है तुम्हारे पास भेजा हैं। और वो तुम्हें, मसीही में मेरा चरित्र स्मरं कराएगा, चैसे कि मैं हर जगा हर एक कलीसिया में उप्तेश करता हूँ, कितने तो ऐसे फूल गए हैं, मानो मैं तुम्हारे पास आने का ही नहीं, परन्तु प्रभु चाहे, तो मैं तुम्हारे पास शीग्र ही आऊंगा, और पूले हुऊं की बातों को नहीं, परंतु उनकी सामर्थ को जान लूँगा, क्योंकि परमेश्वर का राज्य बातों में नहीं, परंतु सामर्थ में है, तुम क्या चाहते हो, क्या मैं छड़ी लेकर तुम्हारे पास आउं, या प्रेम और नम्रता की आत्मा के साथ? अध्याए पांच मैं तुश और तुम शोक तो नहीं करते, जिससे ऐसा काम करने वाला तुम्हारे बीच में से निकाला चाता, परंतु खमंड करते हो, मैं तो शरीर के भाव से दूर था, परंतु आत्मा के भाव से तुम्हारे साथ होकर, मानो पस्थिती की दशा में ऐसे काम करने वाले के विशे में ये आत्किया दे चुका हो, कि जब तुम और मेरी आत्मा हमारे प्रभू यिशु की सामर्थ के साथ इकठे हो, तो ऐसा मनुष्य, हमारे प्रभू यिशु के नाम से, शरीर के विनाश के लिए शैतान को सौपा ता कि उसकी आत्मा प्रभू यिशु के दिन में उधार पाए। हम उत्सव में आनंद मनावें, ना तो पुराने खमीर से, और ना बुराई और दुष्टता के खमीर से, परंतु सीधाई और सच्चाई की अखमीरी रोटी से। में तो तुम्हें जगत में से निकल जाना ही पड़ता। इसलिए उसको कर्मी को अपने बीच में से निकाल दो। अध्याय छे क्या तुम में से किसी को ये हियाब है कि जब दूसरे के साथ जगड़ा हो, तो फैसले के लिए धर्मियों के पास जाए और पवित्र लोगों के पास ना जाए? क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र लोग जगड़ का नियाय करेंगे? तो जब तुम्हें जगड़ का नियाय करना है, तो क्या तुम छोटे से छोटे जगड़ों का भी निरनाय करने के योग नहीं? क्या तुम नहीं जानते कि हम स्वर्गदूतों का नियाय करेंगे? तो तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूं, क्या सचमुच तुम में एक भी बुद्धिमान नहीं मिलता, जो अपने भाईयों का निर्ड़ाय कर सके, वरन भाई-भाई में मुकदमा होता है, और वो भी अविश्वासियों के सामने, परन तु सचमुच तुम में बड़ क्या तुम नहीं जानते कि अन्याई लोग परमेश्वर के राज्य के वारिस ना होंगे, थोखा ना खाओ, ना वेश्यागामी, ना मूर्ति पूचक, ना परिस्त्रिगामी, ना लुच्चे, ना पुरुष्कामी, ना चोर, ना लोभी, ना प्यक्कर, ना गाली देने वाल परमेश्वर के राज्य के वारिस होंगे, और तुम में से कितने ऐसे ही थे, परन्तु तुम प्रभु यिश्व मसी के नाम से, और हमारे परमेश्वर के आत्मा से धोए गए, और पवित्र हुए, और धर्मी ठहरे, सब वस्तुएं मेरे लिए उचित तो हैं, परन्तु सब बात के आधिन ना होंगा, भोजन पेट के लिए और पेट भोजन के लिए है, परन्तु परमेश्वर इसको और उसको दोनों को नाश करेगा, परन्तु देह व्यभिचार के लिए नहीं, वरन प्रभु के लिए है, और प्रभु देह के लिए है, और परमेश्वर ने अपन के अंग लेकर उन्हें वेश्या के अंग बनाऊं। कदापी नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि जो कोई वेश्या से संगती करता है, वो उसके साथ एक तन हो जाता है, क्योंकि वो कहता है कि वे दोनों एक तन होंगे, और जो प्रभु की संगती में रहता है, वो उसके साथ ए कात्मा हो जाता है वे अभी चार से बचे रहों जितने अन्य पाप मनुष्य करता है वे देह के बाहर हैं प्रन्तु वे अभी चार करने वाला अपनी ही देह के विरुद पाप करता है क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी देह पवित्रात्मा का मंदिर है जो तुम में बसा हुआ है और तुम्हें परमेश्वर की ओर से मिला है तुम अपने नहीं हो क्योंकि दाम दे कर मोल लिये गए हो इसलिए अपनी देह के द्वारा परमेश्वर की महिमा करो अध्याय साथ उन बातों के विशय जो तुमने लिखी ये अच्छा है कि पुरुष स्त्री को ना चुए परन्तु व्यभिचार के डर से हर एक पुरुष की पत्नी और हर एक स्त्री का पती हो पती अपनी पत्नी का हक पूरा करे और वैसे ही पत्नी भी अपने पती का पत्नी को अपनी देह पर अधिकार नहीं पर उसके पती का अधिकार है वैसे ही पती को भी अपनी देह पर अधिकार नहीं, परन्तु पत्नी को, तुम्हें एक दूसरे से अलग ना रहो, परन्तु केवल कुछ समय तक आपस की सम्मती से, कि प्रार्थना के लिए अवकाश मिले, और फिर एक साथ रहो, ऐसा ना हो, कि तुम्हारे असयम के कारण शै वैसा ही सब मनुष्य हो, परन्तु हर एक को परमेश्वर की ओर से विशेश वरदान मिले हैं, किसी को किसी प्रकार का, और किसी को किसी और प्रकार का, परन्तु मैं अविवाहितों और विद्वाओं के विशे में कहता हूं, कि उनके लिए ऐसा ही रहना अच्छा है जैसा म प्रण तु यदि वे सयंम ना कर सकें तो विवह करें क्योंकि विवह करना कामातू रहने से भला है जिनका ब्यहां भो गया है उनको मैं नहीं है परन प्रभु आक्या देता है कि पत्नी अपने पती से अलग ना हो और यदि अलग भी हो जाए तुम दूसरा ब्यहा किये रहे या अपने पती से फिर मेल कर ले और ना पती अपनी पत्नी को छोड़े दूसरों से प्रभु नहीं, परन तुमें ही कहता हूं यदि किसी भाई की पत्नी विश्वास ना रखती हो और उसके साथ रहने से प्रसंद हो तो वो उसे ना छोड़े जिस स्त्री का पती विश्वास ना रखता हो और उसके साथ रहने से प्रसंद हो वो पती को ना छोड़े क्योंकि ऐसा पती जो विश्वास ना रखता हो वो पत्नी के कारण पवित्र ठहरता है और ऐसी पत्नी जो विश्वास नहीं रखती पती के कारण पवित्र ठहरती है नहीं तो तुम्हारे लड़के वाले अशुत्त होते परन्तु अब तो पवित्र है परन्तु जो परमेश्वर ने तो हमें मेल मिला के लिए बुलाया है, क्योंकि हे इस्त्री, तू क्या जानती है कि तू अपने पती का उधार करा ले, और हे पुरुष, तू क्या जानता है कि तू अपनी पतनी का उधार करा ले, पर जैसा प्रभु ने हर एक को बाटा है, और जैसा जो खतना रहित बुलाया गया हूँ वो खतना ना कराए ना खतना कुछ है और ना खतना रहित परंतु परमेश्वर की आग्याओं को मानना ही सब कुछ है हर एक चन जिस दशा में बुलाया गया हो उसी में रहे यदि तू दास की दशा में बुलाया गया हो तो चिंता ना कर परन्तु यदि तू स्वतंत्र हो सके तो ऐसा ही काम कर क्योंकि जो दास की दशा में प्रभु में बुलाया गया है वो प्रभु का स्वतंत्र किया हुआ है और वैसे ही जो स्वतंत्रता की दशा में बुलाया गया है वो मसीह का दास है तुम दाम देकर मोल लिये गए हो मनुश्यों के दास ना बनो हे भाईयों जो कोई जिस दशा में बुलाया गया हो वो उसी में परमेश्वर के साथ रहे कुवारियों के विशे में प्रभु की कोई आग्या मुझे नहीं मिली परन्तु विश्वास योग्य होने के लिए जैसी दया प्रभु ने मुझ पर की है उसी के अनुसार सम्मती देता हूँ मेरी समझ में ये अच्छा है कि आजकल कलेश के कारण मनुष्य जैसा है वैसा ही रहे यदि तेरी पत्नी है तो उससे अलग होने का यत्म ना कर और यदि तेरी पत्नी नहीं तो पत्नी की खोज ना कर परन्तु यदि तू ब्या भी करे तो पाप नहीं और यदी कुवारी ब्याही जाए तो कोई पाप नहीं परंतु ऐसों को शारिड इक दुख होगा और मैं बचाना चाहता हूँ हे भाईूं, मैं ये कहता हूँ कि समय कम किया गया है इसलिए चाहिए कि जिनके पत्नी हो वे ऐसे हो मानों उनके पत्नी नहीं और रोने वाले ऐसे हो मानों रोते नहीं और आनंद करने वाले ऐसे हो मानों आनंद नहीं करते और मूल लेने वाले ऐसे हो कि मानों उनके पास कुछ है नहीं और इस संसार के बरतने वाले ऐसे हो ये संसार ही के ना हुले क्योंकि संसार की रीती और व्यवाहा बदलते जाते हैं सो मैं ये चाहता हूँ कि तुम्हें चिंता ना हूँ अविवाहित पुरुष प्रभु की बातों की चिंता में रहता है कि प्रभु को क्यों कर प्रसन रखे परंतु विवाहित मनुष्य संसार की बातों की चिंता में रहता है कि अपनी पत्री को किस रीदी से प्रसन रखे विवाहिता और अविवाहिता में भी भेथ है अविवाहिता प्रभु की चिंता में रहती है कि वो देह और आत्मा दोनों में पवित्र परन्तु वे वाहिता संसार की जिंता में रहती है कि अपने पती को प्रसन रखे ये बात तुम्हारे ही लाप के लिए कहता हूँ ना कि तुम्हें भसाने के लिए वरन इसलिए कि जैसा सोता है वैसा ही किया जाए कि तुम एक चित्त होकर प्रभु की सेवा में लगे रहो और यदि कोई ये समझे कि मैं अपनी उस कुवारी का हक मार रहा हूँ जिसकी जवानी ढल चुकी है और प्रियोजन भी होए तु जैसा चाहे वैसा करे इसमें पाप नहीं वो उसका ब्याह होने दे परन तु जो मन में द्रिड रहता है और उसको प्रियोजन ना हो वरन अपनी इच्छा पूरी करने में अधिकार रखता हो और अपने मन में ये बात ठान ली हो कि मैं अपनी कुमारी लड़की को बिन ब्याही रखूँगा वो अच्छा करता है सो जो अपनी कुमारी का ब्याह कर देता है वो अच्छा करता है और जो ब्याह नहीं कर देता वो और भी अच्छा करता है जब तक किसी स्त्री का पती जीवित रहता है तब तक वो उससे बंधी हुई है परंतु जब उसका पती मर चाए तो जिस से चाहे विवहा कर सकती है परंतु केवल प्रभू में परंतु जैसी है यदि वैसी ही रहे तो मेरे विचार में और भी धन्य है और मैं समझता हूँ कि परमेश्वर का आत्मा मुझ में भी है अध्याए आठ अब मूर्तों के सामने बली की हुई वस्तूओं के विशे में हम जानते हैं कि हम सब को ग्यान है ग्यान घमन डुत्पन करता है परंतु प्रेम से उन्नती होती है यदि कोई समझे कि मैं कुछ जानता हूँ तो जैसा जानना चाहिए वैसा अब तक नहीं जानता यदि कोई परमेश्वर से प्रेम रखता है तो उसे परमेश्वर पहचानता है मूर्तों के सामने बली की हुई वस्तूओं को खाने के विशे में हम जानते हैं कि मूरत जगत में कोई वस्तू नहीं और एक को छोड़ और कोई परमेश्वर नहीं यद्यपी आकाश में और प्रत्वी पर बहुत से ईश्वर कहलाते हैं जैसा कि बहुत से ईश्वर और बहुत से प्रभू है तो भी हमारे निकरतो एक ही परमेश्वर है अर्थात पिता जिसकी ओर से सब वस्तू है हम उसी के लिए हैं और एक ही प्रभू है अर्थात ईश्व मसीह जिसके द्वारा सब वस्तू हुई हम भी उसी के द्वारा हैं सब को ये ग्यान नहीं है परन्तु कितने तो अब तक मूरत को कुछ समझने के कारण मूर्तों के सामने बली क्यू हुई को कुछ वस्तु समझ कर खाते हैं और उनका विवेक निर्बल होकर अशुद्ध होता है भोजन हमें परमेश्वर के निकट नहीं पहुँचाता यदि हम ना खाएं तो हमारी कुछ हानी नहीं और यदि खाएं तो कुछ लाब नहीं चोकस रख ऐसा ना हो कि तुम्हारी ये स्वतंत्रता कहीं निर्बलों के लिए ठोकर का कारण हो जाए यदि कोई तुझ ग्यानी को मूरत के मंदिर में भोजन करते देखे और वो निर्बल जन हो तो क्या उसके विवेक में मूरत के सामने बली की हुई वस्तु के खाने का हियाब ना हो जाएगा इस रीती से तेरे ग्यान के कारण वो निर्बल भाई नाश हो जाएगा जिसके लिए मसीह मरा भाईयों का अपराद करने से और उनके निर्बल विवेक को चोट देने से तुम मसीह का अपराद करते इस कारण यदि भोजन मेरे भाई को ठोकर खिलाएगा तो मैं कभी किसी रीती से मांच ना खाऊँगा ना हो कि मैं अपने भाई के ठोकर का कारण बनूँ क्या मैं स्वतंत्र नहीं? क्या मैं प्रेरित नहीं? क्या मैंने युशु को जो हमारा प्रभु है नहीं देखा? क्या तुम प्रभु में मेरे बनाय हुए नहीं? यदि मैं औरों के लिए प्रेरित नहीं, तो भी तुम्हारे लिए तो हूँ क्योंकि तुम प्रभु में मेरी प्रेरिताई पर छाप हो जो मुझे जाचते हैं उनके लिए यही मेरा उत्तर है क्या हमें खाने पीने का अधिकार नहीं क्या हमें ये अधिकार नहीं कि किसी मसीही बहन को बिहा करके लिए फिरें जैसा और प्रेरित और प्रभू के भाई और कैफा करते हैं या केवल मुझे और बरनवास को अधिकार नहीं कि कमाई करना छोड़े कौन कभी अपनी गिरहे से खाकर सिपाही का काम करता है कौन दाक की बारी लगा कर उसका फल नहीं खाता कौन भेडों की रखवाली करके उनका दूद नहीं पीता क्या मैं ये बाते मनुष्य ही की रीती पर बोलता हूं क्या वेवस्था भी यही नहीं कहती क्योंकि मूसा की वेवस्था में लिखा है कि दाए में चलते हुए बैल का मुहना बांधना क्या परमिश्वर बैलों ही की चिंता करता है या विशेश करके हमारे लिए कहता है हाँ हमारे लिए ही लिखा गया क्योंकि उचित है कि जोतने वाला आशा से जोते और दावने वाला भागी होने की आशा से दावनी करे तो जबकि हमने तुम्हारे लिए आत्मिक वस्तुएं बोई तो क्या ये कोई बड़ी बात है कि तुम्हारी शारिरिक वस्तुओं की फसल काटे जब औरों का तुम पर यह अधिकार है तो क्या हमारा इससे अधिक नहोगा परंतु हम यह अधिकार काम में नहीं लाए हम सब कुछ सहते हैं कि हमारे द्वारा मसी के सुसमचार की कुछ रोक नहो क्या तुम नहीं जानते कि जो पवित्र वस्तुओं की सेवा करते हैं वे मंदिर में से खाते हैं और जो वेदी की सेवा करते हैं वे वेदी के साथ भागी होते हैं। इसी रीती से प्रभू ने भी ठहराया कि जो लोग सुसमाचार सुनाते हैं। उनकी जीविका सुसमाचार से हो। परन्तु मैं इन में से कोई भी बात काम में ना लाया। और मैंने तो ये बाते इसलिए नहीं लिखी कि मेरे लिए ऐसा किया जाए। क्योंकि इससे तो मेरा मरना ही भला है, कि कोई मेरा घहमन वेर्थ ठहराए। और यदि मैं सुसमाचार सुनाओं, तो मेरा कुछ घहमन नही क्योंकि ये तो मेरे लिए अवश्य है और यदि मैं सू समाचार ना सुनाँ तो मुझ पर हाई यदि अपनी इच्छा से ये करता हूं तो मजदूरी मुझे मिलती है और यदि अपनी इच्छा से नहीं करता तो भी भंडारी पन मुझे सौपा गया है सो मेरी कौन सी मचदूरी है ये कि सू समाचार सुनाने में मैं मसी का सू समाचार सेंथ मेंट कर दूँ यहां तक कि सू समाचार में जो मेरा अधिकार है उसको मैं पूरी रीती से काम मिलाँ क्योंकि सब से स्वतंत्र होने पर भी मैंने अपने आपको सबका तास बना दिया है कि अधिक लोगों को खीच लाओं मैं यहूदियों के लिए यहूदी बना कि यहूदियों को खीच लाओ जो लोग व्यवस्था के आधीन है उनके लिए मैं व्यवस्था के आधीन ना होने पर भी व्यवस्था के आधीन बना प्योंने जो व्यवस्था के आधीन है खीच लाओं व्यवस्था हीनों के लिए मैं जो पर्मेश्वर की व्यवस्था से हीन नहीं परन्तु मसीह की व्यवस्था के आधीन है व्यवस्था हीन सा बना कि व्यवस्था हीनों को खीच लाओं कि विवस्था हीन सा बना कि विवस्था हीनों को खीच लाओं। मैं निर्बलों के लिए निर्बल सा बना कि निर्बलों को खीच लाओं। मैं सब मनुष्यों के लिए सब कुछ बना हूं। कि किसी ना किसी रीती से कई एक का उधार कराूं। और मैं सब कुछ सूसमाचार के लिए करता हूँ, जो औरों के साथ उसका भागी हो जाओ क्या तुम नहीं जानते कि दौड में तो दौडते सभी हैं, परन्तु इनाम एक ही ले जाता है तुम वैसे ही दौडों कि जीतो, और हर एक पहलवान सब प्रकार का सयम करता है यह तो एक मुर्जाने वाले मुकुट को पाने के लिए यह सब करते हैं परन्तु हम तो उस मुकुट के लिए करते हैं, जो मुर्जाने का नहीं इसलिए मैं तो इसी रिती से तोड़ता हूँ परन्तु वे ठिकाने नहीं मैं भी इसी रिती से मुक्कों से लड़ता हूँ परन्तु उसकी नाई नहीं जो हवा पीटता हुआ लगता हूँ परन्तु मैं अपनी देह को मारता, कूठता और वश मिलाता ऐसा ना हो, कि औरों को प्रचार करके, मैं आप ही किसी रीती से निकम्मा ठहरूँ अध्याय दस हे भाईयों, मैं नहीं चाहता कि तुम इस बात से अग्यात रहो कि हमारे सब बापतादे बादल के नीचे थे और सब के सब समुद्र के बीच से पार हो गए सब ने बादल में और समुद्र में मूसा का बप्तिस्मा लिया सब ने एक ही आत्मिक भूजन किया, सब ने एक ही आत्मिक चल पिया क्योंकि वे उस आत्मिक चटान से पीते थे जो उनके साथ साथ चलती थी और वो चटान मसीही था परंतु परमेश्वर उन में के बहुत थेरों से प्रसन्न ना हुआ इसलिए वे जंगल में ठेर हो गए ये बातें हमारे लिए द्रिश्टांत ठेरी कि जैसे उन्होंने लालच किया वैसे हम बुरी वस्तूओं का लालच ना करें और ना तुम मूरत पूजने वाले बनो जैसे कि उनमें से कितने बन गए थे जैसा लिखा है कि लोग खाने पीने बैठे और खेलने कूदने उठे ना हम व्यभिचार करें जैसा उनमें से कितनों ने किया और एक दिन में तैईस हजार मर गए ना हम प्रभू को परखें जैसा उनमें से कितनों ने किया और सापों के द्वारा नाश किये गए न तुम कुड़कुड़ाओ जिस रीती से उन में से कितने कुड़कुड़ाए और नाश करने वाले के द्वारा नाश किये गए ये सब बातें जो उन पर पड़ी द्रिश्टांत की रीती पर थी और वे हमारी चेतावनी के लिए जो जगत के अंतिम समय में रहते हैं लिखी कई है इसलिए जो समस्ता है कि मैं स्थिर हूँ वो चौकस रहे कि कहीं गिर ना पड़े तुम किसी ऐसी परीक्षा में नहीं पड़े जो मनुष्य के सहने से पाहर है परमेश्वर सच्चा है वो तुम्हें सामर्ज से बाहर परीक्षा में न पड़ने देगा वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको इस कारण हे मेरे प्यारों मूर्ती पूजा से बचे रहू मैं बुद्ध हिमान जान कर तुम से कहता हूँ जो मैं कहता हूँ उसे तुम पर्खो वो धन्यवाद का कटोरा जिस पर हम धन्यवाद करते हैं क्या मसीह के लोहू की सह भागिता नहीं वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं क्या वो मसीह की दे की सह भागिता नहीं इसलिए कि एक ही रोटी है सो हम भी जो बहुत हैं एक दे हैं क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में भागी होते हैं जो शरीर के भाव से इसराइली हैं उनको देखो क्या बलिदानों के खाने वाले वेदी के सहभागी नहीं फिर मैं क्या कहता हूँ क्या ये कि मूरत का बलिदान कुछ है या मूरत कुछ है नहीं वरन ये कि अन्य जाती जो बलिदान करते हैं वे परमेश्वर के लिए नहीं परन्तु दुष्टात्माओं के लिए वलिदान करते हैं मैं नहीं चाहता कि तुम दुष्टात्माओं के सहभागी हो तुम प्रभु के कटोरे और दुष्टात्माओं के कटोरे दोनों मेज से नहीं पी सकते तुम प्रभु की मेज और दुष्टात्मों की मेज दोनों के साज ही नहीं हो सकते। क्या हम प्रभु को रिश्ट दिलाते हैं? क्या हम उससे शक्तिमान हैं? सब वस्तुएं मेरे लिए उचित्तों हैं, परन्तु सब लाभ की नहीं. सब वस्तुएं मेरे लिए उचित्तों हैं, परन्तु सब वस्तुओं से उन्नती नहीं. कोई अपनी ही भलाई को न ढूंडे, परन औरों की. जो कुछ कसाईयों के हाँ बिकता है, वो खाओ. और विव और तुम जाना चाहूं, तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ, और विवेक के कारण कुछ ना पूछू। परन्तु यदि कोई तुमसे कहे ये तो मूरत की बली की हुई वस्तु है, तो उसी बताने वाले के कारण और विवेक के कारण ना खाओ। मेरा मतलब तेरा विवेक नहीं, परन्तु उस दूसरे का, भला मेरी स्वतंत्रता दूसरे के विचार से क्यों परखी जाए। यदि मैं धन्यवात करके साची होता हूं, तो जिस पर मैं धन्यवात करता हूं, उसके कारण मेरी बदनामी क्यों होती है। सो तुम चाहे खाओ, चाहे पीओ, चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो। तुम ना यहुदियों, ना युनानियों, और ना परमेश्वर की कलिसिया के लिए ठोकर के कारण बनो। चैसा मैं भी सब बातों में सब को प्रसंद रखता हूँ और अपना नहीं, परंतु बहुतों का लाब ढूनता हूँ, कि वे उद्धार पाएं। जैसा मैं मसीह की सी चाल चलता हूँ, हे भाईयो, मैं तुम्हें सराहता हूँ जिसल बातों में मुझे स्परन करते हूँ, और जो व्यवहार मैंने तुम्हें सौप दिये हैं, उन्हें धारन करते हूँ. सो मैं चाहता हूँ कि तुम ये जान लो कि हर एक पुरुष का सिर मसी है और स्त्री का सिर पुरुष है और मसी का सिर परमेश्वर है जो पुरुष सिर ढाके हुए प्रार्थना या भविष्य द्वानी करता है, वो अपने सिर का अपमान करता है, परन्तु जो स्त्री उधाले सिर प्रार्थना या भविष्य द्वानी करती है, वो अपने सिर का अपमान करती है, क्योंकि वो मुंडी होने के बराबर है, यदि स इस्त्री के लिए बाल कटाना या मुंदाना लच्चा की बात है, तो ओड़नी ओड़े। हाँ, पुरुष को अपना सिर ढाकना उचित नहीं, क्योंकि वो परमेश्वर का स्वरूप और महिमा है, परंतु इस्त्री पुरुष की महिमा। क्योंकि पुरुष स्त्री से नहीं हुआ, परंतु स्त्री पुरुष से हुई है, और पुरुष इस्त्री के लिए नहीं सिर जा गया, परंतु इस्त्री पुरुष के लिए सिर जी गई है, इसलिए स्वर्ग दूतों के कारण इस्त्री को उचित है, कि अधिकार अपने सिर प पुरुष इस्त्री के द्वारा है परन्तु सब वस्तुएं परमेश्वर से हैं तुम अपने आप ही विचार करो क्या इस्त्री को उखाड़े सिर परमेश्वर से प्रार्थना करना सोहाता है क्या स्वभावी कृती से भी तुम नहीं जानते कि यदि पुरुष लंबे बाल रखे तो उसके लिए अपमान है परन्तु यदि स्त्री लंबे बाल रखे तो उसके लिए शुभा है क्योंकि बाल उसको ओढ़नी के लिए दिये गए हैं परन्तु यदि कोई विवाद करना चाहे तो यह जाने कि ना हमारी और ना परमेश्वर की कलीसियाओं की ऐसी रीती है परन्तु या आग्या देते हुए मैं तुम्हें नहीं सराहता इसलिए कि तुम्हारे इकठे होने से भलाई नहीं परन्तु हानी होती है क्योंकि पहले तो मैं यह सुनता हूँ कि जब तुम कलीसिया में इकठे होते हो तो तुम में फूट होती है और मैं कुछ प्रतीती भी करता हूं, क्योंकि विधर्म भी तुम में अवश्य होंगे, इसलिए कि जो लोग तुम में खरे निकले हैं, वे प्रकट हो जाएं। सो तुम, जो एक जगा में इकट्ठे होते हो, तो ये प्रभू भोच खाने के लिए नहीं, क्योंकि खाने के समय एक दूसरे से पहले अपना भोच खा लेता है, सो कोई तो भूखा रहता है, और कोई मतवाला हो जाता है, क्या खाने पीने के लिए तुम्हारे घर नहीं, या परमेश्वर की कलिसिया को तुछ जानते हो, और जिनके पास नहीं है उन्हें लजजित करते हो, मैं तुमसे क्या कहूं, क्या इस बात में तुम्हारी प्रशंसा करूं, मैं प्रशंसा नहीं करता, क्योंकि ये बात मुझे प्रभु से पहुची, और मैंने तुम्हें भी जिस रात वो पकडवाया गया रोटी ली, और धन्यवाद करके उसे तोड़ी, और कहा, ये मेरी देह है जो तुम्हारे लिए है, मेरे स्मरन के लिए यही किया करो, इसी रीती से उसने बियारी के पीछे कटोरा भी लिया, और कहा, ये कटोरा मेरे लोहु में नई वाचा है जब कभी पियो, तुम्हेरे स्मरन के लिए यही किया करो, क्योंकि जब कभी तुम ये रोटी खाते और इस कटोरे में से पीते हो, तो प्रभु को जब तक वो ना आए प्रचार करते हो, इसलिए जो कोई अनुचित रीती से प्रभु की रोटी खाए, या उसके कटोरे में से पीए, वो प्रभु की देहे और लोहु का पराधी ठहरेगा, इसलिए मनुष्य अपने आपको जाच ले और इसी रीती से इस रोटी में से खाए, और इस कटोरे में से पीए, क्योंकि जो खाते पीते समये प्रभु की देहे को ना पहचाने, वो इस खाने और पीने से अ यदि हम अपने आपको चाच दे, तो दंड ना पाते, परन्तु प्रभु हमें दंड देकर हमारी तालना करता है, इसलिए कि हम संसार के साथ दोशी ना ठहरें, इसलिए हे मिरे भाईयों, जब तुम खाने के लिए एकठे होते हो, तो एक दूसरे के लिए ठहरा करो, यदि कोई भूखा हो, तो अपने घर में खा ले, जिससे तुम्हारा इकठा होना दंड का कारण ना हो, और शेश बातों को मैं आकर ठीक कर दूँगा. अध्याए बारा चलाय जाते थे, वैसे चलते थे, इसलिए मैं तुम्हें चिताउनी देता हूँ, कि जो कोई परमेश्वर की आत्मा की अगुवाई से बोलता है, वो नहीं कहता कि यिशू स्रापित है, और ना कोई पवित्र आत्मा के बिना कह सकता है, कि यिशू प्रभू है. वर्दान तो कई प्रकार के हैं, परंतु आत्मा एक ही है, और सेवा भी कई प्रकार की है, परंतु प्रभू एक ही है, और प्रभावशाली कारिक कई प्रकार के है, परंतु परमेश्वर एक ही है, जो सब में हर प्रकार का प्रभाव उत्पन करता है, किन्तु सब के लाब पहुंचाने के लिए हर एक को आत्मा का प्रखाश दिया जाता है क्योंकि एक को आत्मा के द्वारा बुद्धी की बाते दी जाती हैं और दूसरे को उसी आत्मा के अनुसार ग्यान की बाते हैं और किसी को उसी आत्मा से विश्वास और किसी को उसी एक आत्मा से चंगा करने का वर्दान दिया जाता है फिर किसी को सामर्थ के काम करने की शक्ती और किसी को भविश्य द्वानी की और किसी को आत्माओं की परक्त और किसी को अनेक प्रकार की भाशा और किसी को भाशाओं क परंतु ये सब प्रभावशाली कार वही एक आत्मा करवाता है और जिसे जो चाहता है वो बांट देता है क्योंकि जिस प्रकार देह तो एक है और उसके अंग बहुत से हैं और उस एक देह के सबंग बहुत होने पर भी सब मिलकर एक ही देह है उसी प्रकार मसीही भी है क्योंकि हम सब ने क्या यहूदी हो क्या यूनानी क्या दास क्या स्वतंत्र एक ही आत्मा के द्वारा एक देह होने के लिए बप्तिस्मा लिया और हम सब को एक ही आत्मा पिलाया गया इसलिए कि देह में एक ही अन नहीं परंतु बहुत से हैं, यदि पाउं खहें कि मैं हाथ नहीं, इसलिए देह का नहीं, तो क्या वो इस कारण देह का नहीं? अंगों को अपनी इच्छा के अनुसार एक-एक करके देह में रखा है जदि वे सब एक ही अंग होते तो देह कहा होती परन्तु अब अंग तो बहुत से हैं परन्तु देह एक ही है आँखाज से नहीं कह सकती कि मुझे तेरा प्रयोजन नहीं और ना सिर्प पाउं से कह सकता ह है कि मुझे तुम्हारा प्रयोजन नहीं परन्तु देह के वे अंग जो औरों से इंदिरबल देख पड़ते हैं बहुत ही आविश्यक है और देह के जिन अंगों को हम आदर के योग के नहीं समझते हैं उन्हीं को हम अधिक आदर देते हैं और हमारे शोभा ही अंग और भी बहुत शोभाय मान हो जाते हैं फिर भी हमारे शोभाय मान अंगों को इसका प्रयोजन नहीं परन्तु परमेश्वर ने देह को ऐसा बना दिया है कि जिस अंग को घटी थी उसी को और भी बहुत आदर हो ताकि देह में फूटना पड़े परन्तु अंग एक दूसरे की बरा हाई होती है तो उसके साथ सब अंग आनंद बनाते हैं इसी प्रकार तुम सब मिलकर मसीह की देह हो और अलग-अलग उसके अंग हो और परमेश्वर ने कली सिया में अलग-अलग व्यक्ति नियुक्त किये हैं प्रथम प्रेरे दूसरे भुश्य द्वक्ता तीसरे शिक्षक फिर सामर्थ के काम करने वाले पिर जंगा करने वाले और उपकार करने वाले और प्रधान और नाना प्रकार की भाशा बोलने हैं क्या सब प्रेरित हैं क्या सब भवश्य द्वक्ता हैं क्या सब उप्रदेशक हैं क्या सब सामर्थ के काम करने वाले हैं क्या सब को जंगा कर क्या सब नाना प्रकार की भाशा बोलते हैं, क्या सब अनुबात करते हैं, तुम बड़े से बड़े वर्दानों की धुन में रहो, परंच तुम्हें और भी सब से उत्तम मार्ग बताता हूं. अध्याय तेरा तो मैं कुछ भी नहीं, और यदि मैं अपनी संपून संपत्ति कंगालों को खिलादू, या अपनी देह जलाने के लिए देदू, और प्रेम ना रखूं, तो मुझे कुछ भी लाब नहीं. प्रेम धीरजवन्त है और कृपाल है, प्रेम डहा नहीं करता, प्रेम अपनी बढ़ाई नहीं करता, और फूलता नहीं, वो अनरीती नहीं चलता, वो अपनी भलाई नहीं चाहता, छुझलाता नहीं, पुरा नहीं मानता, कुकर्म से आनंदित नहीं होता, परंतु सत्य से जानन्दित होता है, वो सब बातें सह लेता है, सब बातों की प्रतीती करता है, सब बातों की आशा रखता है, सब बातों में धीरच रखता है, प्रेम कभी टलता नहीं, भविश्य द्वानियां हों तो समाप्त हो जाएंगी, भाशाय हों तो जाती रहेंगी, ग्यान हो तो मि जब मैं बालक था, तो मैं बालकों की नाई बोलता था, बालकों कासा मन था, बालकों की सी समझ थी, परन्तु जब सियाना हो गया, तो बालकों की बाते छोड़ती, अब हमें तरपण में धुंदला सा दिखाई देता है, परन्तु उस समय आमने सामने देखेंगे, इस समय मेर का ग्यान अधूरा है परन्तु समय ऐसी पूरी रीती से पहचानूंगा जैसा मैं पहचाना गया हूं परब विश्वास आशा प्रेम ये तीनों स्थाई हैं पर इन में सबसे बड़ा प्रेम है अध्याय चोदे है प्रेम का अनुकरन करो और आत्मिक वर्दानों की भी धुन में रहो विशेश करके ये कि भविश्य द्वानी करो क्योंकि जो अन्य भाषा में बातें करता है वो मनुष्यों से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है इसलिए कि उसकी कोई नहीं परन्तु जो भविश्य द्वानी करता है वो मनुश्यों से उन्नती और उक्तेश और शांती की बाते कहता है। कली सिया की उन्नती के लिए अनुवाद ना करें तो भविश्य द्वानी करने वाला उससे बढ़कर है। यदि उनके स्वरों में भेदना हूँ तो जो फूंका या बजाया जाता है वो क्यों कर पहचाना जाएगा। और यदि तुरही का शब्द साफ ना हूँ तो कौन लड़ाई की लिए तैयारी करेगा। ऐसे ही तुम भी यदि जीब से साफ साफ बातें ना कहूँ तो जो कुछ कहा जाता है वो क्यों कर समझा जाएगा। तुम तो हवा से बातें करने वाले ठहरोगे। जगत में कितने ही प्रकार की भाशाएं क्यों ना होूँ परंतों में से कोई भी बिना अर्थ की ना होगी। इसलिए यदि मैं किसी भाशा का अर्थ ना समझूँ तो बोलने वाले की दृष्टी में परदेशी ठहरूँगा और बोलने वाला मेरी दृष्टी में परदेशी ठहरेगा। इसलिए तुम भी जब आत्मिक वरदानों की धुन में हो तो ऐसा प्रयत्म करो कि तुम्हारे वरदानों की उन्नती से कली सिया की उन्नती हो। इस कारण जो अन्य भाशा बोले तो वो प्रार्थ ना करे कि उसका अनुवाद भी कर सके। इसलिए यदि मैं अन्य भाशा में प्रार्थ ना करूं तो मेरी आत्मा प्रार्थ ना करती है। परन्तु मेरी बुद्धी काम नहीं देती। तो क्या करना चाहिए। मैं आत्मा से भी प्रार्थ ना करूंगा और बुद्धी से भी प्रार्थ ना करूंगा। मैं आत्मा से गाऊंगा और बुद्धी से भी गाऊंगा नहीं तो यदि तू आत्मा ही से धन्यवाद करेगा तो फिर अक्यानी तेरे धन्यवाद पर आमीन क्यों कर कहेगा इसलिए कि वो तो नहीं जानता कि तू क्या कहता है तू तो भली भाती से धन्यवात करता है, परंतु दूसरे की उन्नती नहीं होती, मैं अपने परमेश्वर का धन्यवात करता हूँ, कि मैं तुम सबसे अधिक अन्यान्य भाशा में बोलता हूँ, परंतु कलिसिया में अन्य भाशा में दस हजार बाते कहने से ये मुझे और भ बुराई में तो बालक रहो परंतु समझ में सियाने बनो व्यवस्था में लिखा है कि प्रभु कहता है मैं अन्य भाशा बोलने वाले के द्वारा और पराय मुख के द्वारा इन लोगों से बाते करूंगा तो भी वे मेरी ना सुनेंगे इसलिए अन्यान्य भाशाएं विश्वासियों के लिए नहीं परंतु अविश्वासियों के लिए चिन्न है और भविश्य द्वानी अविश्वासियों के लिए नहीं परंतु विश्वासियों के लिए चिन्न है सो यदि कलीसिया एक जगा इकठी हो और सब के सब अन्यान्य भाषा बोलें और अनपढ़े या अविश्वासी लोग भीतर आजाएं तो क्या वे तुम्हें पागल ना कहेंगे परन्तु यदि सब भविश्य द्वानी करने लगें और कोई अविश्वासी या अनपढ़ा मनुष्य भीतर आजाए तो सब उसे दोशी ठहरा देंगे और परक लेंगे और उसके मन के भेद प्रकट हो जाएंगे और तब वो मूँ के बल गिरकर परमेश्वर को दन्डवत करेगा और मान लेगा कि सच मुच परमेश्वर तुम्हारे बीच में है इसलिए हे भाईयो क्या करना चाहिए जब तुम इंखटे होते हो तो हरे के हिरदय में भजन या उपदेश या अन्य भाशा या पिकाश या अन्य भाशा का अर्थ बताना रहता है सब कुछ आत्मिक उन्नती के लिए होना चाहिए यदि अन्य भाशा में बाते करने हो तो दो-दो या बहुत हो तो तीन-तीन जन बारी-बारी बोले और एक व्यक्ति अनुवाद करे परन्तु यदि अनुवाद करने वाला नहो तो अन्य भाशा बोलने वाला कलीसिया में शांत रहे और अपने मन से और परमेश्वर से बाते करे भविश्य दुखताओं में से दो वातीन बोले और शेश लोग उनके वचन को पर्खे परंतु यदि दूसरे पर जो बैठा है कोछे इश्वरिय प्रकाश हो पहला चुप हो जाए क्योंकि तुम सब एक एक करके भविश्य दुआनी कर सकते हो ताकि सब सीखें और सब शांती पाएं और भविश्य दुखताओं की आत्मा भविश्य दुखताओं के वश में है क्योंकि परमेश्वर गडबड़ी का नहीं परंतु शांती का करता है जैसा पवित्र लोगों की सब कलीसियाओं में है स्त्रियां कलीसिया की सभा में चुप रहें क्योंकि उन्हें बाते करने की आग्या नहीं परंतु आधीन रहने की आग्या है जैसा व्यवस्था में लिखा भी है और यदि वे कुछ सीखना चाहें तो घर में अपने अपने पती से पूछें क्योंकि इस्त्री का कलीसिया में बाते करना लज्जा की बात है क्या परमेश्वर का वचन तुम में से निकला? या केबल तुम ही तक पहुँचा है यदि कोई मनुष्य अपने आपको भविश्य द्वक्ता या आत्मिक जन समझे तो ये जान ले कि जो बाते मैं तुम्हें लिखता हूँ वे प्रभू की आग्याएं हैं परन्तु यदि कोई ना जाने तो ना जाने सोहे भाईयों भविश्य द्वानी करने की धुन में रहो और अन्य भाषा बोलने से मना ना करो पर सारी बातें सभ्यता और क्रमा नुसार की जाएं अध्याए पंद्रा हे भाईयों मैं तुम्हें वही सू समाचार बताता हूँ जो पहले सुना चुका हूँ जिसे तुमने अंगिकार भी किया था और जिसमें तुम स्थिर्पी हो यदि उस सू समाचार को जो मैंने तुम्हें सुनाया था स्मरन रखते हो तो उसी के द्वारा तुम्हारा उत्थार होता है नहीं तो तुम्हारा विश्वास करना व्यर्थ हुआ इसी कारण मैंने सबसे पहले तुम्हें वही बात पहुचा दी जो मुझे पहुची थी कि पवित्र शास्त्र के वचन की अनुसार ये शू मसी हमारे पापों के लिए मर गया और गाढ़ा गया और पवित्र शास्त्र के अनुसार तीसरे दिन जी भी उठा और कैफा को तब बारहों को दिखाई दिया फिर पांच सो से अधिक भाईयों को एक साथ दिखाई दिया चिन में से बहुत तेरे अब तक वित्यमान है पर कितने सो गए फिर याकूब को दिखाई दिया तब सब प्रेरितों को दिखाई दिया और सब के बाद मुझको भी दिखाई दिया जो मानो अधूरे दिनों का जन्मा हूँ क्योंकि मैं प्रेरितों में सबसे छोटा हूँ वरन प्रेरित कहलाने के योग के भी नहीं क्योंकि मैंने परमेश्वर की कलीसिया को सताया था परंतु मैं जो कुछ भी हूँ परमेश्वर के अनुग्रह से हूँ और उसका अनुग्रह जो मुझ पर हुआ वो व्यर्थ नहीं हुआ परंतु मैंने उन सबसे बढ़कर परिश्रम भी किया तो भी ये मेरी ओर से नहीं हुआ परंतु परमेश्वर के अनुग्रह से जो मु विश्वास भी किया और यदी मरे हुए नहीं जी उठते तो हम परमेश्वर के जूटे गवा ठेरे क्योंकि हमने परमेश्वर के विशे में ये गवा ही दी कि उसने मसीह को जिला दिया और यदी मुर्दे नहीं जी उठते तो मसीह भी नहीं जी उठा और यदि मसीह नहीं जी उठा तो तुम्हारा विश्वास व्यर्थ है और तुम अब तक अपने पापों में भसे हो परन जो मसीह में सो गए हैं वे भी नाशुए यदि हम केवल इसी जीवन में मसीह से आशा रखते हैं तो हम सब मनुष्यों से अधिक अभागे हैं परन तु सच मुच मसीह मुर्दों में से ची उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ क्योंकि जब मनुष्य के द्वारा मृत्यों आई तो मनुष्य ही के द्वारा मरे हुँँ का पुनरुथान भी आया और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसा ही मसीह में सब चिलाए जाएंगे परन तु हर एक अपनी अपनी बारीज से पहला फल मसी फिर मसी के आने पर उसके लोग इसके बाद अंत होगा उस समय वो सारी प्रधानता और सारा अधिकार और सामर्थ कांत करके राज्जी को परमेश्वर पिता के हाथ में सौप देगा क्योंकि जब तक कि वो अपने बैरियों को अपने पाउं तले ना ले आए तब तक उसका राज्जी करना अवश्य है सबसे अंतिम बैरी जो नाश किया जाएगा वो मृत्यू है क्योंकि परमेश्वर ने सब कुछ उसके पाउं तले कर दिया है परन तु जब वो कहता है कि सब कुछ उसके आधeन कर दिया गया है तो प्रत्यक्ष है कि जिसने सब कुछ उसके आधeन कर दिया वो आप अलग रहा और जब सब कुछ उसके आधीन हो जाएगा तो पुत्र आभी उसके आधीन हो जाएगा जिसने सब कुछ उसके आधीन कर दिया ताकि सब में परमेश्वर ही सब कुछ हो नहीं तो जो लोग मरे हुँ के लिए बब्तिस्मा लेते हैं वे क्या करेंगे? यदि मुर्देजी उठते ही नहीं तो फिर क्यों उनके लिए बब्तिस्मा लेते हैं? और हम भी क्यों हर घड़ी जोखी में पड़े रहते हैं? हे भाईयों, मुझे उस खमंड की सहुझ जो हमारे मसी यिशु में से तुम्हारे विशे में करता हूँ, कि मैं प्रती दिन मरता हूँ यदि मैं मनुष्य की रीती पर इफुसुस में वन पशुँं से लड़ा, तो मुझे क्या लाब हुआ यदि मुर्दे जिलाए नहीं जाएंगे, तो आओ, खाएं, पिएं, क्योंकि कल तो मरी जाएंगे, थो खाना खाना, बुरी संगती अच्छे चरित्र को बिगार देती है, धर्म के लिए जाग उठो और पाप ना करो, क्योंकि कितने ऐसे हैं जो परमेश्वर को नहीं जानते मैं तुम्हें लज्जित करने के लिए ये कहता हूँ, अब कोई ये कहेगा कि मुर्दे किस रीती से जी उठते हैं, और कैसी देह के साथ आते हैं, हे निर्बुधी, जो कुछ तू बोता है, जब तक वो ना मरे जिलाया नहीं जाता, और जो तू बोता है, वो ये देह नही जो उत्पन होने वाली है, परन्तू निरादाना है, चाहे गेहूं का, चाहे किसी और अनाच का, पर परमेश्वर अपनी इच्छा के अनुसार उसको देह देता है, और हर एक बीच को उसकी विशेश देह, सब शरीर एक सरीखे नहीं, परन्तू मनुश्यों का शरीर और है, पक्षियों का शरीर और है, मचलियों का शरीर और है, स्वर्गिये देह हैं और पार्थिव देह भी हैं, परन्तू स्वर्गिये देहूं का तेज और है, और पार्थिव का और, सुरे का तेज और है, चांद का तेज और है, और ताराकनों का तेज और है, क्योंकि एक तारे से दूसरे तारे के तेज में अंतर है मुर्दों का जी उठना भी ऐसा ही है शरीर नाश मान दशा में बोया जाता है और अविनाशी रूप में ची उठता है वो अनादर के साथ बोया जाता है और तेज के साथ जी उठता है निर्बलता के साथ बोया जाता है और सामर्थ के सा जी उठता है, स्वाभाविक देह बोई जाती है और आत्मिक देह जी उठती है, जबकि स्वाभाविक देह है तो आत्मिक देह भी है, ऐसा ही लिखा भी है कि प्रथा मनुष्य अर्थात आदम जीवित प्राणी बना और अंतिम आदम जीवन दायक आत्मा बना, परंतु पहल यह आत्मिक ना था पर स्वभाविक था इसके बादात्मिक हुआ। प्रत्थम मनुष्य धरती से अर्थात मिठ्ट्टी का था। दूसरा मनुष्य स्वर्गिये है जैसे वो मिट्टी का था वैसे ही और मिट्टी के हैं जैसा वो स्वर्गिये है वैसे ही और भी स्वर्गिये हैं जैसे हमने उसका रूप जो मिट्टी का था धारन किया वैसे ही उस स्वर्गिये का रूप भी धारन करेंगे हे भाईू मैं ये कहता हूँ कि मांस और लोहू परमेश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं हो सकते और ना विनाश अविनाशी का अधिकारी हो सकता है देखो मैं तुम से भेद की बात कहता हूँ कि हम सब तो नहीं सोएंगे परंतु सब बदल जाएंगे और ये क्षण भर में पलक मारते ही पिछली तुरी फूंकते ही होगा क्योंकि तुरी फूंकी जाएगी और मुर्दे अविनाशी दशा में उठाए जाएंगे और हम बदल जाएंगे क्योंकि अवश्य है कि ये नाशमान दे अविनाश को पहन ले और ये मरनहार दे अमर्ता को पहन ले और जब ये नाशमान अविनाश को पहन लेगा और ये मरनहार अमर्ता को पहन लेगा तब वो वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा कि जये ने मृत्यू को निकल लिया हे मृत्यू तेरी जये कहा रही हे बृत्यू तेरा डंक कहा रहा बृत्यू का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है परन्तुपरमेश्वर का धन्यवात हूं जो हमारे प्रभु यिशू मसी के द्वारा हमे जैवन्त करता है सो हे मेरे प्रिये भाईوں द्रेड और अटल रहो और प्रभु के काम में सरवदा बढ़ते जाओ क्योंकि ये जानते हो कि तुम्हारा परिश्रम प्रभु में व्यर्थ नहीं है अध्याए सोला अब उस चंदे के विशे में जो पवित्र लोगों के लिए किया जाता है जैसी आग्या मैंने गलतिया की कलिसियाओं को दी वैसा ही तुम भी करो सब्ता के पहले दिन तुम में से हर एक अपनी आमदनी के अनुसार कुछ अपने पास रख छोड़ा करे कि मेरे आने पर चंदा ना करना पड़े और जब मैं आऊंगा तो जने तुम चाहोगे उन्हें मैं चिठियां दे कर भेश दूँगा कि तुम्हारा दान यरुशलेम पहुचा दे और यदि मेरा भी जाना उचित हुआ तो वे मेरे साथ जाएंगे मैं मकी दुनिया होकर तुम्हारे पास आऊंगा क्योंकि मुझे मकी दुनिया होकर तो जाना ही है परन्तु संभव है कि तुम्हारे यहां ही ठहर जाओ और शरद रितु तुम्हारे यहां काटू तब चे सोर मेरा जाना हो उसोर तुम मुझे पहुचा दो क्योंकि मैं अब मार्क में तुमसे भेंट करना नहीं चाहता परन्तु मुझे आचा है कि यदि प्रभु चाहे तो कुछ समय तक तुम्हारे साथ रहूँगा परन्तु मैं पेंटिकुस तक इफुसुस में रहूँगा क्योंकि मेरे लिए एक बड़ा और उपयोगी द्वार खुला है और विरोधी बहुत से हैं यदि तीमूत ही उस आजाएं तो देखना कि वो तुम्हारे यहां निडर रहें क्योंकि वो मेरी नाई प्रभु का काम करता है इसलिए कोई उसे तुछ न जाने परंतु उसे कुशल से इस ओर पहुचा देना कि मेरे पास आ जाए क्योंकि मैं उसकी बाट जो रहा हूं कि वो भाईयों के साथ आए और भाई अपुलोस से मैंने बहुत विनिती की कि तुम्हारे पास भाईयों के साथ जाए परंतु उसने इस समय जाने की कुछ भी इच्छना की पर जब अवसर पाएगा तब आ जाएगा चाकते रहो विश्वास में स्थिर रहो पुरुशार्थ करो बलवन्त हो जो कुछ करते हो प्रेम से करो हे भाईयों तुम इस्थिफ नास के घराने कुछ जानते हूं कि वे अखिया के पहले फल हैं और पवित्र लोगों की सेवा के लिए तयार रहते हैं सो मैं तुमसे विनिती करता हूं कि ऐसों के आधीन रहो वरन हर एक के जो इस कान में परिश्रमी और सह कर्मी है और उन्होंने मेरी और तुम्हारी आत्मा को चैन दिया है इसलिए ऐसों को मानो आसिया की कलीसियाओं की ओर से तुमको नमस्कार अकविला और प्रिस्का का और उनके घर की कलीसियों का भी तुमको प्रभु में बहुत बहुत नमस्कार सब भाईयों का तुमको नमस्कार पवित्र चुम्बन से आपस में नमस्कार करू मुझ पॉलुस का अपने हाथ का लिखा हुआ नमस्कार यदि कोई प्रभू से प्रेम ना रखे तो वो स्रापित हो हमारा प्रभू आने वाला है प्रभू यिशु मसी का अनुग रहे तुम पर होता रहे मेरा प्रेम मसीह यिशु में तुम सब से रहे आमीन